नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अक्सर लोग प्रश्न पूछते हैं कि गुरुजी मंगल ग्रह के बारे में हमें पता कैसे चले कि ये हमें शुभ फल दे रहा है या अशुभ फल दे रहा है। और मंगल क्योंकि एक ऊर्जा का कारक ग्रह है, रक्त का कारक ग्रह है, जीवन में बहुत महत्व रखने वाला ग्रह है, तो आज हम पहले इसके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे, इसके बारे में आपको बताएंगे कि मंगल आखिर है क्या और मंगल के क्या प्रभाव हैं। इसके बाद आपको जानकारी देंगे कि मंगल जन्म कुंडली के प्रत्येक भाव में यदि अशुभ है तो आपको इसके क्या प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। इस मंगल की शुभता को लेकर के हम अलग वीडियो बनाएंगे, क्योंकि शुभता से संबंधित मामला काफ़ी डिफरेंट है, अलग है, तो इस पर हम अलग वीडियो आपको बनाकर उसमें इसकी जानकारी देंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको जन्म कुंडली के प्रत्येक भाव में यदि मंगल है तो वो किस तरह के प्रभाव आपको दे सकता है अशुभ होने पर, चर्चा इसकी करेंगे और साथ में आपको उसके निवारण के उपाय भी बताते जाएंगे। दोस्तों दोस्तों मंगल को ग्रहों में सेनापति कहा गया है। यह व्यक्ति के रक्त का और साहस का कारक है, क्योंकि ये ऊर्जा का भंडार है। जीवन में ऊर्जा देने का काम मंगल ही करता है। मंगल को मेष और वृष, माफ कीजिएगा दोस्तों, मंगल को मेष और वृश्चिक राशि का स्वामी कहा गया है ज्योतिष शास्त्रों में। मेष मंगल की बहुत बलवान राशि है, क्योंकि मंगल की ये मूल त्रिकोण राशि है। इस राशि में मंगल बहुत शक्तिशाली स्थिति में होते हैं और वृश्चिक राशि भी मंगल की अपनी राशि है, तो यहाँ भी मंगल के फल आपको अच्छे देखने को मिलते हैं। कुंडली के तीसरे, छठे और एकाद एकादश भाव इलेवेंथ लक्ष्मी स्थान में मंगल को विशेष बलवान कहा गया है। यदि मंगल के नक्षत्रों की बात करें तो धनिष्ठा, मृगशिरा और चित्रा, ये तीनों नक्षत्र मंगल के होते हैं। अगर उच्च और नीच राशि की बात हम करें तो मंगल शनिदेव की राशि मकर में उच्च के होते हैं और वहीं चंद्रमा की राशि कर्क में नीच के होते हैं। दोस्तों, ज्योतिष के सूत्रों के अनुसार ग्रह अपनी उच्च राशि में अपने कारक का अच्छा फल प्रदान करते हैं और अपनी नीच राशि में अपने कारक तत्वों में, अपने कारक फलों में कमी कर देते हैं। मंगल एक पुरुष ग्रह है, इसके अंदर असीमित जबरदस्त ऊर्जा है, इसलिए बलवान मंगल के कारण जातक उच्च कोटि का सर्जन बन सकता है, सेना में कोई बड़ा पद, सेना में कर्नल, मेजर बन सकता है, कोई बड़ा जासूस बन सकता है, कोई बड़ा प्रशासनिक अधिकारी तक बन सकता है। मंगल जमीन और अग्नि का कारक ग्रह है, इसलिए इससे जिनकी कुंडली में मंगल अच्छा होता है, अर्थात जिन लोगों की कुंडली में मंगल शुभ होगा, उनके पास बड़े-बड़े रेस्टोरेंट, होटल, भूमि, भवन, ये सब चीज़ें बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। टेक्निकल एजुकेशन में भी मंगल बहुत हेल्पफुल है, मंगल हेल्प करता है। मंगल चंद्रमा, गुरु और बुध के साथ शुभ फल परिणाम प्रदान करता है, लेकिन सूर्य, राहु और शनि के साथ ये अशुभ फल प्रदान करता है। और मंगल अगर शुक्र के साथ कुंडली में आ जाए तो ये एक तरह से चारित्रिक दोष यानी कि कैरेक्टर में थोड़ा सा आ, कमी कर देता है। शुक्र भोग का कारक है और मंगल सेनापति है, ऊर्जा कारक है। तो ये कहा जाता है कि एक सेनापति को मंगल के भोग विलास से ए, कोई विशेष लगाव नहीं होता। अब एक बात ये देखने को मिलती है कि मंगल का स्वभाव क्या है। मंगल हमेशा अकेले रहना पसंद करता है। किसी ग्रह के साथ यदि मंगल की युति हो जाती है तो मंगल के फलों को सामने आने में समय लगता है। लेकिन दशम भाव में अगर सूर्य मंगल और राहु के साथ बैठा हो तो जातक को बहुत ऊंचे पद तक भी, यानी कि मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री तक भी बना सकता है, क्योंकि दशम भाव में मंगल जो है वो बहुत बलवान, बहुत ज़बरदस्त, शक्तिशाली होते हैं। इसी तरह से लग्न और सप्तम का मंगल जातक को बहुत ज़्यादा अभिमान से भर देता है, अहंकारी बना देता है यदि अशुभ हो तो। और दूसरे और आठवें भाव का मंगल जातक को किसी भी कीमत पर परिवार का और दाम्पत्य जीवन का सुख नहीं लेने देता यदि अशुभ हो तो। अब मंगल की बात अगर की जाए ओवरऑल, तो चाहे कुंडली के किसी भी भाव में मंगल हो, आप मंगल का, मंगल के बीज मंत्रों का जाप, यदि मंगल अशुभ है और ये परिणाम खराब दे रहा है, तो आप मंगल के बीज मंत्र का जाप कर सकते हैं और सुबह राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें और शाम को हनुमान चालीसा का पाठ करें हल्का अंधेरा होने पर। ये दोस्तों स्थिति है जो मंगल के स्पष्ट तौर पर जो लक्षण होते हैं, मंगल के एक प्रभाव होते हैं, मंगल का एक व्यवहार होता है, वो हमने आपको इसकी जानकारी दी है। लेकिन अब यहाँ बात ये आती है कि लोगों को ये समझ में ही नहीं आता कि गुरुजी मंगल मेरी कुंडली के तीसरे भाव में है या मेरी कुंडली के छठे भाव में है या दसवें भाव में है या लग्न में है, तो कैसे पता चलेगा कि ये अच्छे फल दे रहा है या ये खराब फल दे रहा है। तो इसके बारे में दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि देखा जाए तो आमतौर पर मंगल से ना बहुत लोगों को डर लगा रहता है, लेकिन सोचने की बात यहाँ पर यह भी है कि जो ग्रह मंगल करने निकला है, आपका शुभ करने निकला है, वो अमंगल कैसे कर सकता है। मंगल उग्र है, ये तय है कि मंगल बहुत उग्र ग्रह है, बहुत जल्दी जोश में आ जाने वाला ग्रह है, लेकिन अशुभ ग्रह नहीं है। कुंडली में हर ग्रह शुभ और अशुभ फल देते हैं, इसी तरह से मंगल भी दोनों तरह के फल देता है। मंगल की शुभता उसके साथ अगर कोई ग्रह बैठा हो उससे तय की जाती है और उस पर पड़ने वाली शुभ दृष्टि से तय की जाती है। इसी तरह से मंगल की अशुभता भी तय की जाती है। अब मंगल लग्न में यदि है, मंगल आपकी कुंडली के पहले भाव में बैठा है और ये अशुभ परिणाम दे रहा है, तो इसके प्रभाव देखिए क्या होते हैं। सबसे पहले तो जातक झूठ बोलने वाला होता है, निहायत मक्कार होता है, अपने भाइयों के साथ कलह कष्ट, भाइयों के प्रति मन में कपट का भाव रखने वाला होता है। ऐसे जातक की पत्नी की दुर्घटना में मृत्यु हो सकती है। ऐसे जातक का दो विवाहों का योग बनता है। जातक की पत्नी या जातिका, यदि ये कुंडली जातिका की है तो उसका पति रोगग्रस्त रह सकता है। जातक बहुत ज़्यादा लड़ाकू और आ, मतलब हर बात पर जोश के साथ कुतर्क करने वाला होता है। अगर ऐसी स्थिति में मंगल लग्न में हो और बारहवें भाव में चंद्रमा बैठ जाए तो ये एक अनिष्ट कारक दरिद्रता का निर्माण करने वाला ये योग यहाँ पर कहा गया है। अब दोस्तों मंगल यदि कुंडली के दूसरे भाव में बैठा हो और ये अशुभ हो तो कैसे आप उसका अंदाजा लगा सकते हैं। जातक अपनी उम्र के शुरुआत में नौ साल तक बीमार रहा रहता है यदि मंगल कुंडली के दूसरे भाव में है और अशुभ है। जातक अगर अपने भाइयों से छोटा है तो ये बड़े भाई की मृत्यु का योग भी बना देता है। अब दाम्पत्य जीवन में जातक का कलेश रहता ही है, चाहे पति है तो पत्नी से और पत्नी है तो पति से आपस का कलेश बना ही रहता है।
अगर मंगल दूसरे घर में अशुभ है तो जात, बहुत बड़ी संभावना बनाता है यहाँ पर कि जातक की मृत्यु किसी लड़ाई झगड़े में हो जाए, ऐसी स्थिति भी यहाँ बनाता है। अब मंगल अगर तीसरे भाव में है, अगर मंगल तीसरे भाव में है और ये आपको खराब फल दे रहा है तो इसका पता आप कैसे, किन लक्षणों से इसको लगा सकते हैं। तीसरे भाव में अगर मंगल खराब है तो जातक निश्चित रूप से शराबी होता है, चालबाज होता है, बहुत धोखेबाज होता है, धोखा देने की प्रवृत्ति होती है। इस अशुभ मंगल के प्रभाव से जातक को ब्लड प्रेशर की दिक्कत भी हो सकती है। मंगल अगर ज़्यादा ही अशुभता में आ जाए तो जातक की हत्या या जातक के खिलाफ बड़ी साजिश भी करवा सकता है। ऐसे अशुभ मंगल के कारण जातक अपने हाथ से अपने काम को बिगाड़ लेने वाली प्रवृत्ति का होता है। जल्दबाजी में अपने कामों को अपने हाथ से ही जल्दबाजी की वजह से बिगाड़ लेता है। अब कुंडली के चौथे भाव में अगर मंगल है तो ये आपको क्या खराब परिणाम दे सकता है, जिसके लक्षण आपको मैं बताता हूँ। जातक सबसे पहले तो चौथा भाव या लग्न भाव मांगलिक दोष बनता है यहाँ पर। चौथे भाव में मंगल अगर खराब होगा तो जातक संतान नहीं होगी, जातक की संतान होने में प्रॉब्लम होगी, क्योंकि कालपुरुष कुंडली में जो चौथे भाव में मंगल नीच का कहा गया है। जातक किसी न किसी तरह के रोग से पीड़ित हमेशा बना रहता है। अपने गुस्से की वजह से खुद अपने ही आ, अपने ही कामों को बिगाड़ने वाला होता है। चौथे भाव में यदि मंगल खराब स्थिति में हो तो जातक अपने बुढ़ापे के समय पर अपनी आँखों को खो सकता है। जातक की आँखों की रोशनी जा सकती है। और अगर मंगल चौथे खाने में हो और बुध बारहवें भाव में बैठ जाए तो जातक हंड्रेड परसेंट दरिद्रता भोगता है जिंदगी में। अब मंगल अगर पंचम भाव में है, वो आपको खराब परिणाम दे रहा है, तो आप कैसे इसका पता लगा सकते हैं? जातक हमेशा पाप कर्मों में लिप्त हो सा, हो जा, पाप कर्मों में लिप्त रहने की कोशिश करता है। हमेशा उसके दिमाग में उल्टे सीधे ख्याल और उल्टे सीधे लोगों के साथ रहना, जो लोग असामाजिक लोग हैं उनके साथ रहना, शराबी, उच्च कोटि का शराबी होना, हमेशा जीवन में किसी न किसी तरह की परेशानी बने रहना। हो सकता है कि ऐसे जातक को किसी प्रकार का दौरा पड़ने की भी शिकायत हो या जिसे मिर्गी की बीमारी कहते हैं वो भी हो। आँखों से संबंधित परेशानी जातक को निश्चित तौर से हो सकती है। ऐसी, ऐसा जातक हो तो उस जातक की पत्नी को गर्भ से संबंधित परेशानियाँ बिल्कुल हो सकती हैं। अब कुंडली के छठे भाव में यदि मंगल है तो मंगल आपको किस तरह के खराब रिजल्ट दे सकता है, ये आप आसानी से समझ सकते हैं। जातक को शत प्रतिशत बवासीर या ऐसा रोग होता है जो उसके गुदा से संबंधित हो। जातक को ब्लड प्रेशर की दिक्कत हो सकती है। जातक के अंदर कामुकता का भाव बहुत ज़्यादा होता है और ऐसा जातक पराई स्त्रियों पर, जो दूसरों की स्त्रियाँ हैं, उन पर बुरी नीयत रखता है। अगर मंगल कुंडली के छठे भाव में हो और बुध आठवें भाव में हो तो ऐसे जातक की माता का देहांत कम उम्र में ही हो जाता है। अब दोस्तों, माना जाए कि मंगल कुंडली के सप्तम स्थान में है तो सप्तम स्थान में मंगल के अशुभ फल अगर होंगे तो वो क्या होंगे? मंगल अगर सातवें भाव में है और अशुभ है तो आपको स्पष्ट तौर पर देखने को मिलेगा कि जातक की जातक की पत्नी या जातिका का पति बहुत ज़्यादा क्रोधी स्वभाव का होगा। ऐसा जातक अपने क्रोध के कारण ही अपना नुकसान करने वाला होगा, अपने हाथों से अपने काम को बिगाड़ लेने वाला होगा। जातक पुत्रहीन होगा, ऐसे जातक की पुत्रियाँ ज़रूर होंगी लेकिन पुत्र नहीं होंगे। ऐसे जातकों का पराई स्त्रियों से संबंध कभी ना कभी जीवन में ज़रूर बनेगा, यदि कुंडली के सप्तम भाव में मंगल अशुभ स्थिति में है। सप्तम स्थान में भी मंगल को मांगलिक दोष में गिना जाता है। अगर मंगल कुंडली के अष्टम भाव में है और ये यहाँ अशुभ परिणाम दे रहा है तो आप कैसे पता कर सकते हैं? जातक अल्पायु वाला होता है, दरिद्र होता है। अष्टम भाव में मंगल अगर है तो जातक के पास पैसा आता ही नहीं है। बहुत ज़्यादा परेशानियाँ आती है जातक को पैसा कमाने में, पैसा इकट्ठा करने में। आ, कहते हैं ज्योतिष के शास्त्र, ज्योतिष के विद्वान कहते हैं कि 28 वर्षों तक मौत का फंदा यानी कि मौत का भय जातक के साथ बना रहता है। मंगल अगर आठवें भाव में हो और बुध छठे भाव में हो तो जातक की माता की मृत्यु जातक के बचपन में हो जाने की आशंका रहती है। जातक मर्डर केस में फंस सकता है, जातक रोगी होता है यदि मंगल कुंडली के अष्टम स्थान में खराब हो।
अब मंगल अगर कुंडली के नवम भाव में बैठा है और ये खराब परिणाम दे रहा है तो आप इसका अंदाज़ा इन लक्षणों से लगा सकते हैं। जातक क्रोधी स्वभाव का होता है, जातक की शिक्षा, जातक की विद्या पूरी नहीं हो पाती है, झूठ बोलने की प्रवृत्ति होती है, ईमानदार हो, अगर वो गलती से ईमानदार भी हो तो भी बदनामी उसके हिस्से में जरूर आती है। जीवन के हर क्षेत्र में मेहनत पर मेहनत करता चला जाता है, लेकिन सफलता बहुत मुश्किल से मिलती है या नहीं मिलती है। एक लक्षण और देखा जाता है इन लोगों में, जिन लोगों की कुंडली के नवम भाव में मंगल अशुभ परिणाम दे रहा हो, कि ऐसा जातक अपनी पत्नी की जीव, पत्नी के काम से अपनी जीविका चलाता है, अर्थात पत्नी के पैसे पर अपना जीवन बिताने वाला ऐसा जातक अक्सर देखा जाता है। अब कहने को मंगल दशम भाव में बहुत जबरदस्त बलशाली हैं और बहुत पावरफुल हैं, लेकिन अगर कुंडली के दशम भाव में मंगल खराब परिणाम दे रहे हैं तो इसका पता आपको कैसे लग सकता है? देखें, जातक को चोरी के आरोप में बिल्कुल जेल जाने का योग बन सकता है। मंगल टेंथ में अगर बैठा है और सूर्य चौथे भाव में है और बुध छठे खाने में बैठा है, आपकी कुंडली के छठे भाव में बैठा है, तो जातक एक आँख का आ, या कहा जाए कि एक आँख उसकी खराब हो सकती है या एक आँख में भयंकर कोई रोग भी हो सकता है। कुंडली के दशम भाव में यदि कोई मंगल के साथ पापी ग्रह बैठा हुआ है तो जातक डेफिनेटली अपने घर परिवार से सब चीज़ों से हाथ धो सकता है, अपने कारोबार से, अपने जुड़ी हुई संपत्ति से सबसे जातक जो है अपने नुकसान झेलकर और सड़क पर आ सकता है। मंगल का अशुभ प्रभाव यदि टेंथ हाउस में है तो जातक अपनी उम्र के पंद्रह साल तक भयंकर बीमारियाँ झेलता है। कुंडली के एकादश भाव में जहाँ पर हर ग्रह के बारे में ये कहा गया है कि प्रत्येक ग्रह कुंडली के इलेवेंथ हाउस में शानदार फल देता है, लेकिन अगर मंगल यहाँ बैठे हैं और मंगल आपको खराब फल दे रहे हैं तो इसका अंदाज़ा आपको कैसे लग सकता है? जातक के ऊपर हमेशा कर्ज रहता है। अगर जातक की कुंडली में इलेवेंथ हाउस में मंगल खराब है तो जातक के ऊपर हमेशा कर्ज रहता है। जातक की जो संतान होती है वो वैचारिक मतभेद संतान से रहते हैं, संतान के साथ हमेशा झगड़ा रहता है, वाद विवाद रहता है। अपने दोस्तों से जातक को निश्चित तौर पर सहयोग नहीं मिलता, जानने वालों से सहयोग नहीं मिलता, सबसे धोखा मिलता है। आपने जातक ने जिनका खराब समय में सहयोग भी किया होता है, वो भी किनारा कर जाते हैं। जातक की शिक्षा में बेहद रुकावटों का सामना करना पड़ता है। जातक को दो पैसे कमाने के लिए या अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए ज़बरदस्त संघर्षों का सामना करना पड़ता है। अगर मंगल कुंडली के द्वादश भाव में, ट्वेल्थ हाउस में अगर मंगल खराब है तो जातक आपको या जातक को किन लक्षणों से ये जातक जान सकता है कि मुझे इसके खराब परिणाम मिल रहे हैं? अगर ट्वेल्थ हाउस में मंगल खराब है तो जातक को शत्रुओं से निश्चित तौर पर डर बना रहता है, हानि होने की संभावना भी होती है। लाभ कम होगा, खर्च ज़्यादा होगा। जातक के अपने ही घर में किसी प्रकार की चोरी, डकैती या कोई ऐसा हादसा होने की संभावना बनी रहेगी। बारहवें भाव का मंगल भी मांगलिक योग में गिना जाता है। तो बारहवें भाव में अगर मंगल होगा तो जातक या जातिका का अपने जीवन साथी से हमेशा क्लेश रहेगा, अनबन रहेगी। ऐसा जातक संतानहीन भी हो सकता है। जन्म कुंडली के पहले भाव में, चौथे भाव में, सातवें भाव में, आठवें भाव में या बारहवें भाव में मंगल होने पर मांगलिक योग कहा गया है। मांगलिक योग का मतलब ये होता है दोस्तों कि मंगल की ऊर्जा में अतिरिक्त यानी बढ़ोतरी हो जाती है। मंगल थोड़ा ज़्यादा वर्किंग मोड में आ जाता है। अब देखना यह है कि मंगल शुभता में ज़्यादा वर्किंग मोड में है या कि नुकसान में ज़्यादा वर्किंग मोड में है। अगर किसी भी जातक को कुंडली के बारह भावों में मंगल के किसी भी भाव में अशुभ परिणाम अगर मिल रहे हैं तो उसके लिए सबसे शानदार तीन उपाय हम आपको बताते हैं। आप अपने घर के मंदिर में शाम को सूर्य डूबने के बाद, अंधेरा होने के बाद, अपने घर के मंदिर में एक दीपक सरसों के तेल का, एक दीपक घी का जलाएँ। आप कम से कम हनुमान चालीसा के तीन पाठ करें। तीन पाठ हनुमान चालीसा के करें। यदि आपके पास समय है, पाँच पाठ करें, सात पाठ करें, ग्यारह पाठ करें। दूसरा उपाय, हाँ, ये पाठ हनुमान चालीसा के पाठ नियमित करें जब तक मंगल के शुभ परिणाम आपको मिलने ना शुरू हो जाएँ। दूसरा उपाय दोस्तों, मंगलवार के दिन पहले हनुमान जी के मंदिर में हनुमान चालीसा का पाठ करें, प्रसाद लगाएँ। उसके बाद जितनी भी आपकी शक्ति है, पचास रुपए, सौ रुपए, दो सौ रुपए के केले खरीद कर बंदरों को खिलाएँ।
तीसरा उपाय दोस्तों, तीसरा उपाय ऐसा उपाय है, बहुत शानदार उपाय है, जो व्यक्तिगत तौर पर हमें कई मित्रों ने बताया और कई हमारे शिष्यों ने बताया, जिसके लाभ उन्हें ज़बरदस्त देखने को मिले हैं। मंगलवार के दिन आप संध्या के समय मान लीजिए साढ़े छः, सात सात बजे के आसपास या सात, साढ़े सात बजे के आसपास हनुमान चालीसा करने से पहले आप सुंदरकांड का पाठ करें। पहले मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करें और उसके बाद अपना जो नियम है हनुमान चालीसा का, आप उसे करें। दोस्तों, यही मंगल जब शुभ होता है तो जातक के जीवन में चार चाँद लगा देता है। जातक के पास बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज होती हैं बड़े बड़े वाहन होते हैं। जातक के पास जीवन की जीवन को सार्थक कर देने की ऊर्जा होती है। और यही मंगल जब जातक के जीवन में निराशा पैदा करता है तो जातक के सभी काम ऑटोमेटिकली खराब होने शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो से आप निश्चित तौर पर यह अंदाज़ा लगा सकेंगे कि मंगल आपकी कुंडली में बैठकर आपको शुभ दे रहा है या अशुभ दे रहा है। मंगल की शुभता को लेकर के हम एक अलग वीडियो बनाएँगे, उसमें भी आपको मंगल की शुभता को बढ़ाने का शानदार उपाय भी बताएँगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज्योतिष पसंद करने वाले लोगों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।